ढाबे और रेस्टोरेंट वाली मिक्स वेज आसानी से बनाएं घर पे। तो hello friends, welcome back to a new recipe. आज हम बनाएंगे मिक्स वेज रेसिपी। तो चलिए सब्जियों से मिलवाते हैं। ये रहे वेजिटेबल्स। ये हमने लिए हैं फ्रेश हरा मटर, और ये लिया है दो बैंगन, एक कच्चा केला, और ये एक छोटा सा बीटरूट है, चुकंदर, और ये एक गाजर ले लिया है, और एक और छोटा सा टुकड़ा है गाजर का, एक टमाटर है, और ये एक गोभी, ये बीन्स, और ये एक शिमला मिर्च, और ये रहा कैबेज, दो मीडियम साइज़ के आलू और 200 ग्राम पनीर। तो फ्रेंड्स, सारे सब्जियों को पहले हम काट लेंगे। तो ये देखिए, सबसे पहले हमने बीन्स को काट लिया है इस तरीके से, ऐसे टुकड़े में, और गाजर को भी काट लेंगे और एक एक करके सारे सब्जियों को काट लेंगे। सब्जियों का हम शेप जो है कोशिश करेंगे कि एक जैसा ही रहे, ना कोई बड़ा और ना छोटा, और एक एक ही जैसा रहेगा तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो इस तरीके से हमने सारे सब्जियों को चॉप कर लिया है और हम गोभियों को भी काट लेंगे। तो हमने पूरा गोभी नहीं यूज़ किया है, थोड़े थोड़े काट के रखे हैं और सब छोड़ दिए हैं। तो सारे सब्जियों को हमने चॉप कर लिया और ये दो प्याज और एक टमाटर को भी काट लिए हैं। अब पनीर को भी काट लेते हैं टुकड़े टुकड़े में। फ्रेंड्स, पनीर को हम फ्राई नहीं करेंगे, ऐसे ही इसे अलग तरीके से यूज करेंगे। तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, आपको बहुत ही मज़ेदार रेसिपी मिलने वाली है। तो ये हमने सारे सब्जियों को अच्छे से चॉप कर लिया है और साफ से धो लिया है दो तीन पानी से। अब हम सारे सब्जियों को फ्राई करेंगे। और ये हमने दो परवल को भी काट लिया है, बीच वाला पार्ट हटा के घर में रखा हुआ था तो हमने उसे भी यूज कर दिया है। आपके पास जितनी सब्जियां अवेलेबल हो आप उतने डाल के यूज कर सकते हैं। ये सारे सीजनली वेजिटेबल्स हैं जो आसानी से इस सीज़न में मिलते हैं। तो ये हमने एक कढ़ाई चढ़ाया है, इसमें डाल दिया तेल। तेल का यूज हम यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा करेंगे क्योंकि बहुत सारी सब्जियाँ फ्राई करनी है। इसमें डालेंगे एक छोटे चम्मच नमक और सबसे पहले हम गोभी को फ्राई करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप चाहें तो सारी सब्जियों को इकट्ठा भी फ्राई कर सकते हैं। हमने सारी सब्जियों को अलग-अलग करके फ्राई किया है। तो ये हमारा गोभी फ्राई हो चुका है, हमने इसे निकाल लिया फ्राई करके। अब हम इसमें आलू को फ्राई करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये देखिए गोभी कितना अच्छा फ्राई हुआ है। तो हमने आलू को भी डाल दिया है, ढक दिया है। और चलिए मसाले तब तक बनाते हैं। तो ये हमने अदरक, लहसुन और चार हरी मिर्च लिए हैं और इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा, साबुत जीरा, और दो चम्मच डालेंगे खसखस, यानी कि पोस्तो दाना का जो होता है, पोस्तो दाना, उसे, और इसे पेस्ट बना लेंगे। इधर आलू भी फ्राई हो चुका था तो हमने निकाल लिया और फिर दूसरी सब्जियां इसमें डाल दी फ्राई होने के लिए। तो हमने इसमें गाजर और जो परवल काट के रखा था वो दोनों को इकट्ठा रख दिया फ्राई होने के लिए और मसाला को पीस के हमने इस तरीके से पेस्ट बना लिया है। और बाकी का मसाला जो है हम इसमें ऐड कर लेंगे।
तो ये हमने दो चम्मच रख लिया है धनिया का पाउडर और अब हम लेंगे एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच लेंगे हल्दी पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। तो हमारा मसाला तैयार है। इधर हमने बीन्स को भी डाल दिया, गाजर निकाल लिए, फ्राई हो गया था। तो ये देखिए इधर हमने एक बाउल में गर्म पानी लिया है, इसमें डाल दिया आधा चम्मच नमक। इसमें हम डालेंगे अपना ये पनीर और इसे ढक के तीन चार मिनट ऐसे ही छोड़ देंगे। तब तक ये जो है गर्म पानी में बहुत ही अच्छा स्पंजी हो जाएगा। इधर हमने शिमला मिर्च और बीटरूट को डाला था फ्राई होने के लिए, जो निकाल लिया है। धीरे धीरे करके हमने सारे सब्जियों को फ्राई करके निकाल लिया। अब हम मसाले बनाएंगे। ये देखिए सारी सब्जियां फ्राई हो चुकी हैं। थोड़ा सा और तेल डाल लेंगे और डालेंगे कुछ खड़े मसाले। तो हम यहाँ सबसे पहले लेंगे दो तेज पत्ते, दो टुकड़ा दालचीनी, दो लौंग और एक इलायची और आधा छोटा चम्मच साबुत जीरा। ये सब चटक जाएंगे तो हमने जो दो मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक काट के रखा है उसको ऐड करेंगे और ब्राउन होने तक प्याज को भूनेंगे। प्याज हमारा ब्राउन हो गया है। हम यहाँ पे अपने मसाले जो तैयार करके रखे हैं उसको ऐड करेंगे और थोड़ा सा मसाले को अच्छे से मिक्स करके पकाएंगे। उसके बाद जो हमने मसाले वाले कटोरी लिए थे उससे थोड़ा सा पानी लेके हम इसमें डाल देंगे कटोरी को धो धा के, और फिर हम मसाले को अच्छे से ढक के दो तीन मिनट पकाएंगे। तो अब हम यहाँ पे अच्छे से मसाले मिक्स करने के बाद डाल देंगे नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। और फिर ले लिए एक चम्मच किचन किंग मसाला। अगर आपके पास किचन किंग मसाला ना हो तो आप चिकन मसाला यूज कर सकते हैं। फिर हमने आधे छोटे चम्मच ले लिए हैं कश्मीरी लाल मिर्च। ये ऑप्शनल है, आप स्किप भी कर सकते हैं। अब एक बड़े साइज टमाटर को जो हमने बारीक काट के रखा था उसे ऐड कर दिया है और साथ में थोड़ा सा पानी डाल दिया है। इसे ढक देंगे और अच्छे से पकाएंगे टमाटर मेल्ट होने तक। टमाटर हमारा बहुत ही बढ़िया से मेल्ट हो चुका है। तो अब फ्लेम को पूरा लो करेंगे और यहाँ पे हम ऐड करेंगे दूध। तो दूध हमने लिया है मलाई वाला। ज़्यादातर लोग यहाँ पे क्रीम और बटर यूज़ करते हैं या फिर मलाई, तो हमने दूध यूज़ किया है। दूध से जो है मिक्स वेज का जो है बहुत ही क्रीमी क्रीमी सा टेक्सचर आता है। गैस का फ्लेम पूरा लो ही रखेंगे और इसमें थोड़ा सा उबाल आ जाएगा तो हमने जो वेजिटेबल्स फ्राई करके रखे हैं उसको धीरे धीरे करके इसमें ऐड कर लेंगे। तो सारे वेजिटेबल्स को हमने यहाँ पे ऐड कर लिया है। अब इसे बढ़िया से मिक्स करेंगे, दो मिनट के लिए ढक देंगे ताकि मसाला इसमें अच्छे से सेट हो जाएगा। तो हमने दो मिनट बाद बढ़िया से इसे चला लिया है। अब दो कप हम इसमें डालेंगे गर्म पानी और साथ ही हम रख देंगे पनीर। पनीर को जो हमने गर्म पानी में रखा था निकाल लिया है, बहुत ही स्पंजी हो गया है। आप चाहें तो पनीर को फ्राई भी कर सकते हैं, लाइट फ्राई कर सकते हैं, हमने फ्राई नहीं किया। तो अब हमने पनीर रखा है तो पनीर में मसाला सेट होने के लिए दो मिनट ढक देंगे और पकने देंगे। उसके बाद फ्लेम बंद कर देंगे।
दो मिनट पकाने के बाद ये देखिए सब्जी जो है बहुत ही अच्छा बन गया है। तो फ्लेम बंद करके हरा धनिया से गार्निश करेंगे। और ये देखिए बहुत ही बढ़िया हमारा मिक्स वेज बन के तैयार हुआ है। देखने में भी पूरा डिफरेंट है और खाने में तो कंफ्यूज ही हो जाएंगे कि ये ढाबे वाली है या रेस्टोरेंट वाली। तो फ्रेंड्स ज़रूर से ये रेसिपी ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल में नए होंगे तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Bye friends.